Students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हमने स्टार्ट किया है chapter number three fibre to fabric. Well, इस चैप्टर में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि हमें जो फाइबर है वो कहाँ से मिलता है। तो मैंने आपको बताया था कि फाइबर जो है वो Natural Fiber होता है और मेन मैड या फिर आप जिसको कह सकते हैं सिंथेटिक फाइबर होता है। तो आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि Natural Fiber जो कि एनिमल से मिलता है उसका एक एग्जाम्पल। तो आज हम पढ़ने वाले हैं वूल के बारे में, ठीक है। वूल का मतलब क्या होता है? वुलन वेयर आप तो पहनते ही होंगे ठंडियों में, ठीक है, जो कि आपको ठंड से बचाता है, जो कि आपको थोड़ी सी गर्माहट देते हैं। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे कि ये जो वूल है वो एक्चुअल में हमें किन एनिमल्स से मिलता है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वेल, वूल जो है वो हेयरी एनिमल से आपको मिलेगा, ठीक है। हेयरी एनिमल जैसे कि शीप हो गई, गोट हो गई, याक हो गया, और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके बारे में मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। वेल, ये जो फेरी, फरी एनिमल्स होते हैं, ये फरी एनिमल्स का कोट हम क्यों लेते हैं, मतलब उनके फर्स को इसलिए लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही गर्म होते हैं, ठीक है। ये बैड कंडक्टर होते हैं या पुअर कंडक्टर होते हैं हीट के, ठीक है, हीट के प्रिवेंशन के, मतलब ये आपके बॉडी के अंदर जो हवा है उसको बहुत अच्छी तरीके से फ्लो नहीं होने देते, जिससे क्या होता है कि जो एनिमल्स हैं जो कि ठंडी जगहों पर रहते हैं उनके अंदर गर्माहट बनी हुई रहती है, ठीक है। सो आइए डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से टाइप के जो फाइबरस एनिमल्स हैं वो पाए जाते हैं, ठीक है। Animal fibre tend to have some characteristics in common such as warmth, elasticity and the ability to felt, but each is a little different. Well, animal के फाइबर की अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, मतलब कि जो एनिमल से मिलने वाला फाइबर है उसमें कौन-कौन से गुण होते हैं, कौन-कौन से उनके अंदर प्रॉपर्टीज होती है, उसके बारे में अगर बात करें तो अगर अपन एनिमल, अ, जो कि आपको वुल देते हैं उसमें आपको क्या-क्या मिलना चाहिए, उसमें मिलता है आपको वार्मथ, इलास्टिसिटी और एबिलिटी टू फेल्ट। फेल्ट का मतलब कि ऐसे, अ, अगर कोई चीज़ों को का बिछना, ठीक है, या फिर फ्लैट टाइप का कुछ, अ, स्ट्रक्चर, ठीक है, अगर इस तरीके की एबिलिटी है तो वो एनिमल फाइबर जो है वो वूल की तरह यूज़ किया जाता है, okay. But each a little different, but her type का जो फर होता है या हर टाइप का जो एनिमल होता है उससे मिलने वाला जो फाइबर होता है वो एक दूसरे से कुछ ना कुछ डिफरेंस रखता है, ठीक है। This is, uh, this list is not, uh, exhaustive but describes popular fiber animals. Well, ये अभी हम जो पढ़ने वाले हैं उसमें आपको popular fiber animals जो हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा भी हो सकता है कि और भी तरीके के एनिमल्स हों जिनकी मदद से हमें फाइबर मिलता है, ठीक है।
तो सबसे पहले तो है आपकी शीप, ठीक है। शीप को आपने जनरली देखा होगा कि आ, गर्मियों के टाइम पर दूर से ठंडे इलाकों से अपनी भेड़ों को लेकर के, शीप्स को लेकर के लोग यहाँ पर चराने आते हैं, तो आप शीप को देख चुके हैं। और wool is the most common and versatile animal fibre, ठीक है। ये जो शीप है वो सबसे ज़्यादा कॉमन और वर्सेटाइल एनिमल फाइबर होता है। It is naturally elastic, warm, absorbent and durable, ठीक है। इसका जो वूल होता है, इससे इससे मिलने वाला जो फाइबर होता है वो बहुत ज़्यादा इलास्टिसिटी रखता है, गर्म होता है, एब्जॉर्ब कर लेता है चीज़ों को और बहुत लंबे समय तक चलता है, मतलब ड्यूरेबल होता है। Its softness varies somewhat among breeds of sheep. अब शीप में भी कई तरीके की वैरायटी होती है, तो भाई कितना सॉफ्ट है ये डिपेंड करता है कि कौन सी वैरायटी की शीप हमने ली हुई है, ठीक है। Wool felts easily because the scaly fibres latch on to each other. ये जो वूल है वो आसानी से फेल्ट हो जाता है, आसानी से लंबे लंबे रेशो में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, because the scaly fibres latch into on to each other, क्योंकि जो स्केली फाइबर्स होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर इस तरह से लैच होते हैं, ठीक है। तो वही जो वूल है जो कि शीप से मिलने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, इलास्टिक उसकी बहुत अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा वार्म होता है, एब्जॉर्ब कर लेता है चीज़ों को जल्दी से और बहुत लंबे समय तक चलता है। दैट मीन्स कि बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल होता है। एक चीज़ और बता दूं कि फेल्ट का मतलब फिर से आप समझ लीजिए कि अगर किसी चीज़ के फाइबर को आप इस तरह से रखते हैं, उसे प्रेस करते हैं और वो एक शीट का फॉर्म ले ले, ठीक है, जैसे कि आप वूल की मदद से हम ब्लैंकेट्स बना लेते हैं, कारपेट्स बना लेते हैं, तो ये हर तरीके के वूल में पॉसिबल नहीं होता, लेकिन शीप वूल में ये चीज़ होती है कि wool felts easily because they the scaly fibres latch on to each other, क्योंकि ये जो फाइबर्स होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर इस तरह से लैच होते हैं, इस तरह से बंधे हुए रहते हैं। जैसे अगर आप कभी अपनी स्वेटर को या फिर अपने वूल का जो आपको रॉ मटेरियल दिखता है, आप उसको देखिएगा कि वो आपस में एक दूसरे से इस तरह से बंधे हुए से रहते हैं, ठीक है। यही क्वालिटी के कारण हम इसको बहुत आसानी से फेल्ट कर सकते हैं, मतलब एक शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं जो कि कंबल या फिर आ, आपके ब्लैंकेट्स की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो भाई ये तो पहला एनिमल था शीप, जिससे हमें वूल मिलता है। चलिए देखते हैं और कौन से एनिमल है। फिर है अल्पाका। वेल अल्पाका जो है वो उसका फाइबर कैसा होता है इसके बारे में पहले जान लेते हैं। पहले तो आपको डायग्राम देख ही रहा होगा या पिक्चर आपको दिख ही रही होगी अल्पाका की। थोड़ा सा क्यूट सा प्यारा सा ये एक एनिमल होता है, ठीक है, जिसकी सूरत बहुत ही मासूम सी होती है, देखिए, ठीक है। वेल अल्पाका से जो हमें वूल मिलता है ना वो बहुत ही सॉफ्ट होता है।
एज कंपेयर टू शीप से मिलने वाले फाइबर से, ठीक है, या एज कंपेयर टू वूल से। The alpaca fibre is softer than wool because it is less scaly, ठीक है, क्योंकि ये बहुत थोड़ा कम स्केली होता है। It has a naturally silky feel. इसके जो फर होते हैं, जो इसका ऊपर का जो फाइबर होता है वो बहुत ही ज़्यादा कैसा होता है, सॉफ्ट होता है, नेचुरली ही होता है। The softest alpaca comes from baby alpaca. Well, अगर अल्पाका की बात करें तो उसके जो बेबी अल्पाकाज होते हैं उनके जो फाइबर, उनसे मिलने वाला जो फाइबर है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, क्योंकि उनके फर जो होते हैं उनकी बॉडी के वो एज कंपेयर टू एडल्ट काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। Alpaca is luxury fibre which is growing in popularity. Well, alpaca का अगर अपने को कभी मटेरियल मिलता है तो ये बहुत ज़्यादा लग्जरी फाइबर होता है, मतलब कि महंगा फाइबर होता है, क्योंकि ये जनरली हमारे इंडिया में भी बहुत कम जगह पर ही पाए जाते हैं, ठीक है। सो अल्पाका क्या के बारे में समझ गए होंगे। अल्पाका से हमें जो फाइबर मिलता है वो एज कंपेयर टू वूल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, और क्योंकि ये लेस स्केली होता है, स्केली मतलब कि इसके अगर ऊपर ऊपर का ही हमें क्या मिल जाता है मटेरियल, उसकी स्किन से आपको नहीं मिलेगा। ओके, सो और जब अपन शीप की बात करते हैं वो बिल्कुल स्किन से हम उसके फर को निकालते हैं। ओके, तो इसीलिए इन दोनों में थोड़ी सी डिफरेंस होता है, ये ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा। वेल, इसमें एक नेचुरली सॉफ्टनेस या सिल्कीनेस भी होता है, ठीक है। सिल्की मतलब कि थोड़ी शाइनी से सिल्क सा आपको महसूस होगी इसके फर में, और शीप के जो शीप से मिलने वाले जो भी उनके फाइबर है उसमें। अल्पाका में भी सॉफ्टेस्ट अल्पाका कौन सा होगा, बेबी अल्पाका से मिलने वाला फाइबर सबसे ज़्यादा सॉफ्टेस्ट होता है। तो ये नेक्स्ट एनिमल था जिसके बारे में मैं, जिससे हमें फाइबर मिलता है। आगे देखते हैं कश्मीरी गोट। वेल, ये कश्मीरी गोट जो होते हैं वो क्लासिक लग्जरी फाइबर होता है, ठीक है। Is exceptionally soft with a less shiny look that alpaca. Well, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है लेकिन थोड़ा कम शाइनी होता है एज कंपेयर टू अल्पाका, ठीक है। ये कश्मीरी गोट है, देखिए देखने में ही लग रहा है, इनके जो फरी बॉडी ऊपर से ही काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट रहती है। Okay, it is also extremely warm without being bulky. अगर इसकी एक आध लेयर भी चढ़ा दी जाती है अगर इसके इससे मिलने वाले फाइबर से, तो वो बहुत ही ज़्यादा वार्म होते हैं, हमें उसमें बहुत सारे लेयर्स को ऐड नहीं करना पड़ता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कश्मीरी गोट जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, अल्पाका से भी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, देख के ही आपको इस एनिमल को समझ में आ रहा होगा। और दूसरी चीज़ की थोड़ा कम शाइनी है लेकिन वार्म इस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। हमें बहुत ज़्यादा कोटिंग करने की इसमें ज़रूरत नहीं होती, बहुत सारे फर की लेयर बनाने की ज़रूरत नहीं होती, ये बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, ठीक है। तो ये तो था आपका कश्मीरी गोट। अब आगे देखते हैं आपका अंगोरा गोट या फिर मोहिर। मोहिर भी कहते हैं इसको अपन जनरली हमारी लोकल लैंग्वेज में।
मोहेर क्या होता है, is very fine silky and shiny, ठीक है। ये देखिए, ये इस तरह से मोहेर दिखता है। ये बहुत ही क्या होता है, सिल्की साफ, और इसके जो फर होते हैं वो बहुत फाइन होते हैं, बहुत पतले होते हैं एंड शाइनी होते हैं। It is specially good at absorbing rich dye. और बहुत इसकी अच्छी क्वालिटी क्या है, पहली चीज़ तो ये बहुत फाइन सिल्की और शाइनी है, ठीक है। इसके अलावा ये बहुत अच्छे से डाई को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसलिए इसमें जो कलरिंग की जाती है वो बहुत अच्छी अच्छी कलरिंग इसके ऊपर आती है। किड मोहेर या फिर ये जो यंगर मोहेर है is softer and more curly that adult mohair. Well, जो एडल्ट मोहेर है उस कंपेयर उसके कंपैरिजन में जितने भी यंगेस्ट मोहेर्स होते हैं या जो किड मोहेर होता है उसका जो फाइबर होता है वो बहुत ज़्यादा कर्ली होता है, बहुत ज़्यादा होता है पहली चीज़ तो। दूसरी चीज़ बहुत ज़्यादा सिल्की होगा, शाइनी होगा, और अगर आप उसको यूज़ करोगे तो उसकी डाई और ज़्यादा खूबसूरत होती है, ठीक है। So mohair does not felt, लेकिन इसकी एक प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत कर्ली होने की वजह से फेल्ट नहीं होता, मतलब इसको आप पतली शीट में कन्वर्ट नहीं कर सकते, या कारपेट या फिर अपन ऐसे कोई का, आपका ब्लैंकेट के यूज़ में इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आया अंगोरा गोट, ठीक है। अंगोरा गोट मतलब मोहेर जिसको हम कहते हैं, ये कर्ली होता है इसलिए फेल्ट नहीं होता है, लेकिन ये बहुत ही प्यारा फाइन सिल्की और शाइनी सा मटेरियल देता है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया आपका मोहेर के बारे में आपने देखा। अब नेक्स्ट है आपका अंगोरा रैबिट, ठीक है। तो रैबिट भी हमें क्या देते हैं, रैबिट ये देखिए कितना प्यारा फ्लफी सा है एकदम, देख के ही समझ में आ रहा है कि इससे मिलने वाला जो फाइबर होगा वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो जी हाँ, Angora is extremely soft and silky feeling, ठीक है। ये जो एंगोरा वर्ड है, ठीक है, एंगोरा का मतलब ही क्या है कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और सिल्की। तो अंगोरा गोट हो चाहे एंगोरा रैबिट हो, दोनों से मिलने वाला जो फाइबर है ना वो बहुत ही प्यारा सॉफ्ट होता है। सो अंगोरा रैबिट की बात करें, so angora fibre is known for its fluffy halo effect. It is often combined with other fibres because it felts easily with wear, ठीक है। ये जो इससे मिलने वाला फाइबर है वो बहुत आसानी से फेल्ट हो जाता है, ठीक है, और इसको हम दूसरे फाइबर्स के साथ इसलिए मिला लेते हैं ताकि और बेहतर तरीके से हम इसको फेल्ट फ्लैट कर सकें और इसका यूज़ ऐसी जगह पर कर, कर सकें जहाँ पर हमें शीट्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। सो अंगोरा रैबिट के बारे में हमने जाना, बहुत ही फ्लफी होता है, ठीक है, और बहुत ही सॉफ्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कैमल। सो भाई आपने सोचा नहीं होगा कि भाई कैमल का भी यूज़ करते हैं क्या, तो भाई कैमल की बॉडी में कुछ इस तरह से आपने देखा होगा फर होते हैं। तो कैमल की बॉडी से भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। Typically collected from the soft undercoat of the Bactrian camel of the Himalayan region. Basically आपने जो कैमल्स देखे होंगे वो स्किनी देखे होंगे, ठीक है, जो कि हमारे राजस्थान में या फिर आसपास के एरियाज में आपको मिलते हैं गुजरात में, वो स्किनी होते हैं, लेकिन ऐसे जो कैमल्स हैं ये आपको हिमालयन रीजन में मिलते हैं। Camel hair is naturally temperature regulating, light weight and minimally elastic. ये जो कैमल्स के हेयर होते हैं वो नेचुरली ऐसे होते हैं कि वो टेम्परेचर को रेगुलेट कर सके, थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस कर लेते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, नेचुरली टेम्परेचर रेगुलेटिंग होते हैं, लाइट वेट होते हैं और मिनिमली इलास्टिक होते हैं, ठीक है। इससे मिलने वाला जो फाइबर है वो कैसा होगा, बहुत लाइट वेट होता है। टेम्परेचर अपने अकॉर्डिंग, एटमॉस्फेयर के या वेदर के अकॉर्डिंग इसमें थोड़ा बहुत आपको ऊपर नीचे होता हुआ खुद ही महसूस होगा। और दूसरी चीज़ ये कि इसकी इलास्टिसिटी थोड़ी सी कम होती है। It does not felt easily, जिसकी वजह से ये जो नहीं आसानी से फेल्ट नहीं होता है। याद रखिएगा, it does not felt easily. Okay, so next ये जो एनिमल है हमने डिस्कस किया अभी कैमल के बारे में। ओके, आगे है फाइबर एक एनिमल। अब अभी तक तो हमने उन सारे एनिमल्स के बारे में बात करी, मैं फिर से आपको बता दूं, जैसे कि हमने सबसे पहले शीप की बात की, फिर हमने अल्पाका को देखा, आप डायग्राम में पिक्चर्स में देखते जाइए। अल्पाका के बाद हमने देखा कश्मीरी गोट को, कश्मीरी गोट के बाद हमने डिस्कस किया अंगोरा गोट को, मोहिर जिसे कहते हैं, फिर अंगोरा रैबिट के बारे में हमने पढ़ा और फिर हमने कैमल के बारे में। इन सभी से हमें वूल टाइप स्ट्रक्चर मिलता है या ऐसा फाइबर मिलता है जिसकी मदद से हम क्या बनाते हैं, जिसकी मदद से हम गर्म कपड़े बनाते हैं या फिर जिससे हमें ठंडी से बचाव मिल सके, ऐसी चीज़ें इनसे बनती है। इसके अलावा कारपेट बनाने में, ब्लैंकेट्स बनाने में हम इनका यूज़ करते हैं, ठीक है। कई जगह सॉफ्ट टॉय बनाने में भी इनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। सो ये तो था किसके बारे में, वूल के बारे में, जो कि आपको इन सारे एनिमल्स से मिलता है। अब आ जाते हैं सिल्क के बारे में। तो सिल्क किससे मिलता है? सिल्क मिलता है आपको सिल्क वॉर्म से। इस तरीके की एक छोटी सी सिल्क वॉर्म होती है जिसकी मदद से हमें सिल्क मिलता है। सिल्क कैसा फाइबर है? Silk is the fibre which the mulberry silk worm make its cocoon out of, ठीक है। एक इस तरीके का आ, वॉर्म होता है जो कि अपना कोकून, ठीक है, कोकून मतलब ये ये जो चीज़ है इसको कोकून कहते हैं, उसको बाहर निकालता है, ठीक है। Silk is the fibre which is the mulberry skin worm makes its cocoon out of. Individual fibres are long, thin, smooth and lustrous, ठीक है। इससे मिलने वाला जो फाइबर है, ठीक है, अपन इसके बारे में आगे अच्छे से और डिस्कस करेंगे। सिल्क जो है सिल्क वॉर्म के कोकून से हमें मिलता है, इस तरीके का दिखता है कोकून। अगर इंडिविजुअल फाइबर की बात करें तो ये बहुत ही लॉन्ग होता है, पतला होता है, स्मूथ होता है और लस्ट्रेस होता है, ठीक है। कैसा होता है? Long, thin, smooth and lustrous. ये प्रॉपर्टीज जितनी भी मैंने अभी तक बताई हैं सबको आपको अच्छे से ध्यान रखना है। Silk is very strong for its weight, ठीक है। अगर अपन इसका सिल्क को देखें, इसकी प्रॉपर्टी को, ये बहुत ही ज़्यादा कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। सिल्क का जो मटेरियल है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, ओके। आप इसके मटेरियल को देख सकते हैं, आप अपने मम्मा की साड़ीज़ में आ, देख सकते हो, अगर उनके पास सिल्क का कोई मटेरियल है तो काफ़ी आपको उसका अच्छा आ, आ, क्या मिलेगी, स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी मिलेगी।
ठीक है। सो मतलब कि आसानी से नहीं टूटने वाला। तो ये तो मैंने आपको बताया कि कौन सा मटेरियल हमें किस एनिमल से मिलता है। चलिए अब अपन एक छोटा सा ये डिस्कस कर लेते हैं कि वो ये जो एनिमल्स हैं जिनके बारे में हमने अभी डिस्कस किया, ये एक्चुअल में मिलते कहाँ पे हैं। तो याक भी एक एनिमल है जो कि आपको वूल देता है। तो याक वूल कहाँ से मिलता है? Yak wool is popularly used in Tibet and Ladakh. Tibet and Ladakh में आपको याक का वूल मिलता है। अंगोरा वूल, अंगोरा याद करिए, मैंने आपको अभी एक पिक्चर दिखाई थी अंगोरा की। अंगोरा वूल कहाँ मिलेगा? Angora wool obtain from the Angora goat found in the hilly region such as Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir में आपको अंगोरा गोट्स मिलती हैं, मतलब कि अंगोरा का जो वूल है वो हमें जम्मू कश्मीर से मिलेगा। The under fur of Kashmiri goat is soft, ठीक है, साथ में आ, कश्मीरी गोट भी होते हैं जिनका अंडर फर जो होता है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, ठीक है, तो वो भी हमें कश्मीर से ही मिलता है। It is woven into fine shawls called pashmina shawls. और दूसरी चीज़ की इससे बनने वाली जो गॉट से जो आपको आ, फर मिलता है वो कहाँ, उसका यूज़ कहाँ कर किया जाता है? पश्मीना शॉल बनाने में, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव होती है। The fur on the body of camel is used as a wool. Uh, llama alpaca found in the South America also yield wool, ठीक है। अब ये जो अल्पाका या या फिर लैम की अगर अपन बात करें तो ये सभी साउथ अमेरिका में ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है, ताकि जिनसे हम वूल को ले सकते हैं। इंडिया में ये आपको शायद ही कहीं देखने को ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। सो ये सारे एनिमल्स हैं जो कि हमें कहाँ कहाँ से मिलते हैं भाई। हमारे जो मेन एरियाज़ हैं उनके बारे में मैं आपको ज़रूर एक एक्टिविटी के थ्रू बताऊंगी कि हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ पे वुल मिलते हैं, कहाँ कहाँ पे ये सारे एनिमल्स मिलते हैं जिनकी हेल्प से हम वुल को ले सकते हैं। तो वेल, आज की इस क्लास में हमने डिस्कस क्या किया, हमने डिस्कस ये किया कि वूल एक्चुअल में हमें किन एनिमल्स से मिलता है, एनिमल्स के बारे में हमने डिस्कस किया और ये डिस्कस किया कि ये कहाँ कहाँ ज़्यादातर पाए जाते हैं। तो ज़्यादातर तिब्बती और हिमालयन एरियाज़ में ये वूल मिलेगा आपको, कश्मीर में मिलेगा और कहाँ मिलेगा तो ये मैं आपको एक मैप के थ्रू एक्टिविटी में ज़रूर समझाऊंगी, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा वीडियो रहेगा वो रहेगा कि किस तरह से वूल को प्रोसेस किया जाता है, किस तरह से उसको एनिमल से लिया जाता है और कैसे उसे फैब्रिक में कन्वर्ट किया जाता है। तो मैं मिलूंगी आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो क्लास में। टिल then आपको www.magnetbrains.com पर जाना है और अगर आपने प्रीवियस कुछ क्लासेस को मिस कर दिया है तो आप वहां जाकर के साइंस सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं, या अगर आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है आप यहाँ से आसानी से देख सकते हैं। जस्ट आपको वॉच नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको चैप्टर वाइज यहाँ पे सारे वीडियोस दिखना चालू हो जाएंगे। बस आपको टॉपिक पर क्लिक करना है, टॉपिक पर क्लिक करते ही वीडियो को देखिए। वीडियो देख करके अगर समझ आ रहा है तो इसे लाइक करिए, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसे शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ। सेम क्लास के दोस्तों के साथ तो करना ही है और साथ में उनके साथ भी जो किसी और क्लासेस में हो, आपके दीदी भैया अगर किसी और बड़ी क्लासेस में है तो आप उनको भी बता सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे कोर्सेज हैं, हमारे पास हंड्रेड परसेंट क्लासेस हैं, वो भी free from kindergarten to class twelfth. Okay, चलिए तो वेल, आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको जो भी रिसेंट अपडेट है वो भी आपको लगातार मिलती रहे। मैं मिलती हूँ आपको मेरी नेक्स्ट क्लास में। Till then stay happy, stay healthy, thank you so much.